Hello dear students, today we are going to start a new chapter, chapter number 12 named Nuclei. ये यूनिट नंबर आठ का पार्ट है। पूरी जो यूनिट है उसका नाम आपको पता है, वो नाम है आपके पास एटम एंड Nuclei. ये यूनिट का नाम है। ये यूनिट नंबर कौन सी है? आठ। और एग्जाम में सेवन मार्क्स की यूनिट आती है। पिछली जो क्लासेस हमारी थी और जो वीडियोज़ हमने बनाए वो हम एटम के ऊपर बना चुके हैं सारे के सारे। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं Nuclei को, ठीक है। तो पिछले चैप्टर के ऊपर हम थोड़ा सा डिटेल में तो नहीं देखेंगे, अब थोड़ा सा ब्रीफली अगर हम देखें तो वहाँ पे हमने तीन मॉडल पढ़े। एक जे जे थॉम्सन का मॉडल पढ़ा, एक हमने नील्स बोहर का मॉडल पढ़ा और एक हमने रदरफोर्ड का मॉडल पढ़ा। और वहाँ से आपने देखा कि हमारे पास इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का कॉन्सेप्ट आया। वहाँ पे किसका कॉन्सेप्ट आया? इलेक्ट्रॉन का और प्रोटॉन का। और आपने देखा कि जो प्रोटॉन है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है और मासिव है। Massive in the sense electron से ज़्यादा मास है प्रोटॉन का। और ये कहाँ लाई करता है? ये न्यूक्लियस में लाई करता है, ठीक है। प्रोटॉन का मास है न्यूक्लियस में लाई करता है। इसका मतलब न्यूक्लियस जो हुआ, न्यूक्लियस के कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स भी हैं, न्यूक्लियस भी किन से मिलके बना है। फिर एटम के भी कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और एक क्या होता है, न्यूट्रॉन। तो हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन आपके पास जो आया, जो प्रोटॉन आया या जो न्यूट्रॉन आया, इनके मेजरमेंट का भी कोई सिस्टम होना चाहिए। जैसे कोई भी आपके पास फिजिकल क्वांटिटी है तो उसको आप मेजर करते हो, जैसे लेंथ को आप मीटर में मेजर कर लेते हो, टाइम को सेकंड में मेजर करते हो। तो उसी प्रकार से जो इलेक्ट्रॉन का मास है, प्रोटॉन का मास है और न्यूट्रॉन का मास है, इनका इनका मास भी मेजर करना चाहिए। और आपको पता है, प्रीवियसली हमें पता है कि जो मास की जो यूनिट होती है वो यूनिट होती है, मास की यूनिट क्या होती है? किलोग्राम। मास यूनिट क्या होती है? किलोग्राम। बट किलोग्राम जो है वो बहुत ही लार्ज यूनिट है और उससे हम इलेक्ट्रॉन का मास, प्रोटॉन का मास और न्यूट्रॉन का मास मेजर नहीं कर सकते। तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास मेजर करने के लिए हमें एक नई यूनिट की ज़रूरत पड़ती है और वो जो यूनिट है उस यूनिट को हम बोलते हैं, उस यूनिट को हम क्या बोलते हैं? उस यूनिट को हम बोलते हैं atomic mass unit. तो atomic mass unit की ज़रूरत क्यों पड़ी? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मास को डिफाइन करने के लिए, उनके मास को मेजर करने के लिए एटॉमिक मास की ज़रूरत पड़ी हमें, atomic mass unit की ज़रूरत पड़ी। Atomic mass unit को amu से भी लिखा जाता है, amu मतलब atomic mass unit. डेफिनेशन कैसे देते हैं? It is defined as one twelfth mass of the carbon twelve atom. अब कार्बन ट्वेल्व एटम का जो मास है उसका वन ट्वेल्थ अगर हम ले लेंगे तो वो atomic mass unit के बराबर होगा, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि जैसे mass of C twelve atom जो होगा वो twelve divided by six point zero two three into ten raise to power twenty three gram होगा, जिसकी कैलकुलेशन करके ये कुछ इतनी वैल्यू आने वाली है। अब आपको ये सोचना ये है यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये ट्वेंटी सिक्स नहीं आएगा, ये ट्वेंटी थ्री, हाँ किलोग्राम में बदल दिया तो ठीक है, ये ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा ना, पहले ग्राम में था तो ट्वेंटी थ्री था, किलोग्राम में कर दिया था हमने ट्वेंटी सिक्स हो गया। यहाँ से आपको ये देखना है कि ट्वेंटी सिक्स का फैक्टर कहाँ से आ गया। तो आपने एवोगैड्रो नंबर के बारे में तो पढ़ा होगा, आपको पता है कि जो एवोगैड्रो नंबर होता है, जैसे मैं कार्बन सी बारह की बात करता हूँ, सी ट्वेल्व की बात करता हूँ, इसका मतलब होगा कि जो बारह ग्राम कार्बन है उसके अंदर जो नंबर ऑफ एटम है वो एवोगैड्रो नंबर के बराबर है, जिसको हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो उसका मीनिंग ये हुआ कि एवोगैड्रो नंबर जो हमारे पास होता है, जिसको हम लिखते हैं six point zero two three into ten raise to power three जो एटम्स हैं उनका मास कितना है, ट्वेल्व ग्राम है। और कार्बन के एक एटम का मास हमें चाहिए, तो एक एटम का मास कितना हो जाएगा, twelve divided by six point zero two three into ten raise to power twenty three. तो आपको पता चल गया होगा कि ये वैल्यू कहाँ से आई। ओके ठीक है, तो आगे चलते हैं अब। तो वन amu जो हम रिप्रेजेंट करते हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं mass of one C twelve atom divided by twelve, और वन सी ट्वेल्व एटम का मास है वो होया twelve divided by six point zero two three into ten raise power twenty six और इंटू वन अपॉइंट ट्वेल्व कर देंगे ट्वेल्थ पार्ट किलोग्राम का। ये जो कैलकुलेशन हम करते हैं ये हमारे पास आती है one point six six into ten raise to power minus twenty seven K G. ये जो मास है, ये मास ये वन amu के बराबर है। One A M U, one A M U मतलब atomic mass unit के बराबर है। ओके, और जो atomic mass unit जो है, atomic mass unit, the atomic mass unit are conventionally expressed in atomic mass unit. जो एटम का जो मास है ना, एटॉमिक मासेस जो होते हैं उनको हम atomic mass unit के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। और जो atomic mass unit है वो मेजर की जाती है बेन ब्रिज मास स्पेक्ट्रोग्राफ से। वैसे आपके सिलेबस में नहीं है, ओनली आप नाम याद करके रखें कि बेन ब्रिज मास स्पेक्ट्रोग्राफ नाम का कोई डिवाइस होता है जिससे atomic mass unit का मेजरमेंट किया जाता है। और एटॉमिक मास जो होता है वो atomic mass unit में, मतलब जिसको हम amu बोलते हैं, क्या बोलते हैं जिसको हम amu बोलते हैं, उसके अंदर मेजर किया जाता है। ओके ठीक है, अब एक बेसिक डेफिनेशन और है हमारे पास, वैसे तो पहले भी आपके पास आ चुकी है, जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्या बोलते हैं? Electron volt. इलेक्ट्रॉन वोल्ट को आपको पहले इसका कॉन्सेप्ट समझ लेना है, फिर डेफिनेशन आपको आज आसानी से आ जाएगी। इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हमने लिखा है E into V, E into क्या लिखा है? वी। आप देखो ई क्या है, ई है चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, और वी है पोटेंशियल, वी इज पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो गया हमारे पास चार्ज इनटू पोटेंशियल। ओके ठीक है, अब ध्यान देखो, यानी इसको मैं ऐसे लिख दूं क्यू इंटू वी लिख दूं क्या, क्योंकि क्वांटाइजेशन से आपको पता है Q is equal to N into E होता है। अगर N is equal to one हो जाए तो Q किसके बराबर हो जाता है, E के बराबर। तो इसको मैंने लिख दिया Q इंटू वी। ये Q इंटू वी क्या है, अब इस फॉर्मूले के बारे में सोचो आप, Q इंटू वी क्या है, कहाँ से आया Q इंटू वी। अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जाते हैं तो आपको वहाँ से फॉर्मूला मिला था पोटेंशियल का V is equal to W divided by Q, और W का जो फॉर्मूला आपके पास आया था वो आया था V into Q. Okay, V into Q. Quantization से अगर मैं सिंगल इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो Q की जगह क्या आ जाएगा मेरे पास, इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। तो मैं लिख सकता हूं W is equal to E into V। W क्या है, वर्क, मतलब वर्क है एक प्रकार से इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और वर्क क्या है, एनर्जी। अब इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रॉन किसी पोटेंशियल में मूव कर रहा है, तो ये जो वर्क है ना, ये वर्क आपका, ये वर्क ये चेंज हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी में। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा ये जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ये किसके बराबर हुआ, ये काइनेटिक एनर्जी के बराबर हुआ। काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर है। और ये काइनेटिक एनर्जी किसकी थी, वन इलेक्ट्रॉन की थी। कब थी, जब जो पोटेंशियल डिफरेंस था वो वन वोल्ट था। तो यहाँ से इजीली आप डेफिनेशन दे सकते हो, समझ गए होगे आप कि one electron volt is the energy gained by a electron when accelerated through a potential difference of one volt. एक वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस में इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट कर रहा है तो एनर्जी को वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट बोलते हैं। ओके, वन ईवी की कैलकुलेशन अगर आपको करनी है वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, तो इलेक्ट्रॉन की वैल्यू इतने कुलम होती है, वन वोल्ट हो गया, वैल्यू पुट करी हमने one point six ten is power minus nineteen coulomb volt, और कुलम वोल्ट होता है वो जूल के बराबर होता है। इसका मतलब जो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है उसकी जो वैल्यू होती है वो होगी one point six ten is power minus nineteen joule. इसको आप याद करके रखेंगे। ये कन्वर्जन फैक्टर है, बहुत बार काम आता है। क्या कन्वर्जन फैक्टर है, इसको इरेज कर देते हैं ना, इसका काम नहीं है। अब कन्वर्जन फैक्टर है हमारे पास one electron volt is equal to one point six into ten raise to power minus nineteen joule. This is the conversion factor. और इस कन्वर्जन फैक्टर को आप याद करके रखेंगे। कई बार इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना पड़ता है हमें, तो हम क्या करेंगे, इस फैक्ट, इस कन्वर्जन फैक्टर को याद रखेंगे। ओके, आगे हमें निकालना है रिलेशनशिप बिटवीन, नेक्स्ट टॉपिक हम उठाते हैं यहाँ से, relationship between A M U and million electron volt. A M U, A M U मतलब atomic mass unit, यहाँ ये जो amu शब्द है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है atomic mass unit, और एम ई का मतलब है मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन हम वो देखेंगे। तो ये जो रिलेशन है ये रिलेशन निकलता है आइंस्टाइन्स मास एनर्जी इक्विवेलेंस से। आइंस्टाइन का जो मास एनर्जी इक्विवेलेंस क्या बोलता है कि E is equal to M C square होता है, बहुत अच्छे से पता है आपको। अब मास जो है ना वो amu है, तो वन ए एम यू मास थोड़ी देर पहले हमने निकाला था, जैसे आप यहाँ ध्यान दो, ये, ये रहा वन ए एम यू मास जो ये रेड पॉइंट से मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, one point six six ten raise to power minus twenty seven K G, ये वन ए एम यू मास था ना, ये वन ए एम यू था, तो ये वन ए एम यू हमने यहाँ पे यूज़ कर दिया मास की जगह, तो हमने ये ले लिया, और सी स्पीड ऑफ लाइट हमने ये ले ली। ये जो कैलकुलेशन किया हमने, तो कैलकुलेशन होकर हमारे पास आया one point four nine ten raise to power minus ten joule. इनकी कैलकुलेशन करेंगे तो वैल्यू आएगी, ठीक है। जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है तो ये कन्वर्जन फैक्टर हमने यूज़ कर दिया। अभी अभी आपने देखा था कि one electron volt one point six ten raise to power minus nineteen joule होता है, ठीक है। तो वन जूल किसके बराबर हो जाएगा यहाँ से, one joule is equal to one electron volt divided by one point six ten raise to power minus nineteen, इसका कन्वर्जन फैक्टर ये आ जाएगा। तो यहाँ से वैल्यू पुट कर दिया हमने, तो ये हमारे पास आया nine thirty one into ten raise to power twenty six, ten raise to power six electron volt. और इसको लगभग जो ten raise to power six होता है इसको मिलियन बोलते हैं, तो ये लगभग आपके पास हो जाएगा nine three one point two five million electron volt. इसको लगभग याद करते हैं नाइन थर्टी वन से, nine thirty one million electron volt. Question ये आता है कि वन ए एम यू, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, क्वेश्चन आपसे कुछ ऐसे पूछेगा, क्वेश्चन कुछ ऐसे लिखा आएगा, one A M U is equal to blank M E V. एक ए एम यू कितने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होते हैं, तो आप लिखोगे nine thirty one, round off approximate value ये, नहीं तो टू फाइव लिख देंगे। ओके, एक इलेक्ट्रॉन, एक ए एम यू में इतने मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होते हैं। ये भी आगे न्यूमेरिकल जब हम सोल्व करेंगे तो ये फैक्टर हमें काम आने वाला है। तो वन ए एम यू की एनर्जी हो गई है ये डायरेक्ट, है ना। देखो ए एम यू तो क्या है, atomic mass unit है, और atomic mass unit को हम कन्वर्ट किसमें कर रहे हैं, एनर्जी में कर रहे हैं। मतलब we are converting mass into energy. क्या कर रहे हैं हम, मास को एनर्जी में बदल रहे हैं। We are converting mass into energy. तो मास को एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे तो ये वैल्यू याद करना है, वन ए एम यू होता है वो nine thirty one million electron volt के बराबर होता है। ओके, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं। ये हाइपोथेसिस हमें देखने की ज़रूरत नहीं है, ये भी हाइपोथेसिस देख, ये आपको डेफिनेशंस वगैरह बताने की ज़रूरत नहीं है। एटॉमिक नंबर क्या होता है, मास नंबर क्या होता है, ये आपको सब पता है। हम अब जो मेन टॉपिक है इसके ऊपर चलते हैं, nuclear size. Nuclear size क्या होता है, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इस पर एक न्यूमेरिकल भी एग्जाम में आता है। क्या है nuclear size? देखो एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व किया गया है ये। कोई भी न्यूक्लियस होता है, पहले ध्यान रखो, न्यूक्लियस को हम एक्स जेड ए से लिखते हैं, एक्स जेड ए से लिखते हैं। यहाँ पे जेड जो है जेड ये है चार्ज नंबर, क्या है? चार्ज नंबर, जिसको आप एटॉमिक नंबर बोलते हो, और ए जो है ये है mass number, charge number and mass number, जिसको हम atomic mass number जिसको हम बोलते हैं, चार्ज नंबर एंड क्या हुआ, मास नंबर हो गया। ओके, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंटली ये ऑब्जर्व हुआ है कि कोई भी न्यूक्लियस हो, कोई भी न्यूक्लियस हो, और उस न्यूक्लियस की जो वॉल्यूम होती है, न्यूक्लियस की वॉल्यूम होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, मास नंबर के। तो V directly proportional to A होती है, वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसकी होती है, मास नंबर की होती है। अब आपको पता है वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, four by three pi R cube, क्योंकि हम यहाँ पे ये मान के चले हैं कि हमारा जो न्यूक्लियस है वो स्फेरिकल इन शेप है। न्यूक्लियस कैसा है, स्फेरिकल इन शेप है। कोई लगभग दस परसेंट का डेविएशन आता है कि न्यूमेरिक, जो आपका न्यूक्लियस है वो स्फेरिकल इन शेप ना हो, ओनली टेन परसेंट का डेविएशन होता है। अदरवाइज जितने भी न्यूक्लियस हैं वो लगभग स्फेरिकल इन शेप होते हैं। तो ये हम यहाँ पे completely spherical in shape consider कर लेते हैं। तो स्फीयर की वॉल्यूम आपके पास पता है four by three pi R cube होती है, और ये जो है प्रोपोर्शनल हुआ मास नंबर के किसके, ए के। ओके, तो यहाँ से इसको अगर मैं लिखूँ तो ऐसे लिख सकता हूँ, R cube four by three proportional हो गया A divided by four by three pi R cube, और ये भी एक कांस्टेंट है तो इसका भी एक नया कांस्टेंट बन जाएगा। तो इसको ओवरऑल हम लिख देते हैं R cube proportional to A, जैसे हमने ये लिखा आर क्यूब प्रोपोर्शनल टू, यहाँ पे हम इसको ऐसे लिख देते हैं आर क्यूब का जो ये था सारे का जो है ना, इसका क्यूब रूट ले लेते हैं दोनों साइड में, पूरे का हम क्या ले लेते हैं, क्यूब रूट लेके, और फिर प्रोपोर्शनलिटी का साइन लगा देते हैं। तो हम यहाँ से क्या देखते हैं कि ये जो आर आया वो प्रोपोर्शनल टू आया A raise to power one by three, R proportional to क्या है, A raise to power one by three. Proportionality का साइन हटाएंगे तो उसको आर नोट से रिप्रेजेंट करेंगे, और इस आर नोट की value one point two ten raise to power minus fifteen metre होता है, या आप ये भी बोल सकते हो वन पॉइंट टू फर्मी होता है। आपको पता है जो फर्मी होता है वो ten raise to power minus fifteen metre के बराबर होता है, ये भी आपको अच्छे से पता है। ओके, ठीक है, मिटा देते हैं इनको। ये हमारे पास आ गया। तो न्यूमेरिकल इसके ऊपर आता है, आप ध्यान रखना nuclear size का। आपने यहाँ से क्या देखा कि जो हमारी nuclear size है, nuclear size वो किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, वो डिपेंड कर रही है मास नंबर के ऊपर। न्यूक्लियस की साइज किस पर डिपेंड करती है, मास नंबर पे डिपेंड करती है। R proportional to A raise to power one by three, या लिख सकते हो R is equal to one point two into ten raise to power minus fifteen और A raise to power one by three.
ये होती है न्यूक्लियस की साइज, और वो डिपेंड किस पे करती है, मास नंबर पे डिपेंड करती है। मास नंबर जितना ज़्यादा होगा उस न्यूक्लियस की साइज उतनी ही बड़ी होने वाली है। ओके, मास नंबर की बात हो गई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, और नेक्स्ट हम लेते हैं nuclear density. क्या लेते हैं, nuclear density. इस पर से क्वेश्चन आता है एग्जाम में। अब क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आता है कि show that, show that nuclear density, nuclear density is independent to mass number. ये कहता है कि शो करके दिखाओगे जो nuclear density होती है वो मास नंबर पे डिपेंड नहीं करती। ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो मतलब आपको क्या करना है, डेंसिटी निकाल लेनी है। क्या कर लेना है, न्यूक्लियस की जो डेंसिटी है वो डेंसिटी निकाल लेनी है। कैसे निकालेंगे हम डेंसिटी, डेंसिटी कैसे निकालेंगे, बहुत ही सिंपल। आपको देखो पता है डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है mass divided by volume. Density का फॉर्मूला क्या हुआ, मास बाई वॉल्यूम। सिंपली पता है आपको डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, मास डिवाइडेड बाई वॉल्यूम होता है। अब न्यूक्लियस का मास क्या है, न्यूक्लियस का मास देखो, मास जो होता है वो न्यूक्लियस का कितना होगा, उसका मास नंबर कितना है, न्यूक्लियस का मास किसका होगा, mass number into mass of a single nucleon. हम न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूक्लियॉन्स होते हैं, जैसे प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं, उनमें एक न्यूक्लियॉन का मास कितना है वो स्मॉल एम से रिप्रेजेंट कर दिया हमने, और ए रिप्रेजेंट कर दिया उनका टोटल नंबर कितना है। मान लीजिए जैसे मैं सोडियम का एग्जांपल लेता हूँ, सोडियम का एग्जांपल लेता हूँ तो इलेवन ट्वेंटी थ्री होता है ये, तो इसका मास नंबर कितना हुआ ट्वेंटी थ्री। तो इसका अगर मुझे मास करना हो तो वो इतना हो जाएगा twenty three into mass of one nucleon, तो ट्वेंटी थ्री इंटू एम लिखूंगा। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, एम ए। जैसे मैं सीधे अपने नोट्स के ऊपर ही आ जाता हूँ, जहाँ पे हमने क्या लिखा है, एम इंटू ए। एम जो स्मॉल एम है वो मास ऑफ वन न्यूक्लियॉन है और ए है वो मास नंबर है, डिवाइडेड बाई वॉल्यूम। तो वॉल्यूम, तो ये हमारे पास वॉल्यूम किसकी हुई, न्यूक्लियस की वॉल्यूम होगी, ठीक है। ये वैल्यूज हमने देखा तो यहाँ से हम क्या देखते हैं कि ये जो ए है ये ए को कैंसिल कर देता है, तो ए ए को कैंसिल कर देता है, तो रिजल्ट हमारे पास आता है M divided by four by three pi R naught cube. और आर नोट क्या है, कांस्टेंट है, जिसकी value one point two ten power minus fifteen metre है। तो इस रिजल्ट से हमें पता चला कि जो डेंसिटी है ये सभी जो मैटर होते हैं, किसी भी एलिमेंट का न्यूक्लियस हो, सभी की जो डेंसिटी होती है वो सेम होती है और ये मास नंबर पर डिपेंड नहीं करती। इसका मतलब ये हुआ कि डेंसिटी, अब कभी एग्जाम में आपसे क्या करता है, कभी कभी आपको कंफ्यूज करने के लिए मास नंबर दे देगा अलग अलग न्यूक्लियॉन की, अलग अलग न्यूक्लियॉन का क्या करेगा, मास नंबर दे देगा और डेंसिटी का रेशियो पूछेगा। तो जब भी आपसे डेंसिटी का रेशियो पूछा जाए तो कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, आंसर हमेशा आपका वन रेशियो वन रहेगा, क्योंकि सभी जो न्यूक्लियॉन्स होते हैं, कोई भी मैटर हो, तो सभी मैटर की सेम होती है जो डेंसिटी होती है, वो nuclear density होती है ना, सभी मैटर के लिए क्या होती है, सेम, चाहे कितना भी मास नंबर उनका हो। तो यहाँ से हम क्या देखते हैं कि जो रेशियो आएगा आपके पास वो वन रेशियो वन ही आएगा। ओके, ठीक है, आगे कुछ सिंपल सी डेफिनेशंस हैं, उनको मैं ज़्यादा डिटेल्स में नहीं बताने वाला हूँ। जैसे आइसोटोप्स हैं, आपको पता है आइसोटोप क्या होते हैं, इनको आप अच्छे से देख लेंगे। एक आइसोटोप की डेफिनेशन है और एक इसके अंदर जो नेक्स्ट डेफिनेशन है, जैसे आइसोटोप्स क्या होते हैं, आइसोटोप डिफर करते हैं from one another in the number of neutrons, मतलब नंबर ऑफ न्यूट्रॉन अलग हो तो आइसोटोप बनते हैं। टिन जो होता है उसके दस आइसोटोप्स होते हैं, टिन के दस आइसोटोप्स हैं, लार्जेस्ट नंबर है, ये आप याद करके रखेंगे, ये आपका एक अलग से जीके टाइप क्वेश्चन बन जाता है। और एच जी होते हैं उसके भी नाइन आइसोटोप्स हैं। वाइल एच जी क्या होते हैं, सेकंड नंबर पे एच जी है सबसे ज़्यादा आइसोटोप वाला, और पहले नंबर पे कौन है, टिन। ये दो आप याद करके रखेंगे। हाइड्रोजन के आइसोटोप हैं जैसे प्रोटियम है, ड्यूटीरियम है और ट्रीटियम है, ये हाइड्रोजन के आइसो आइसोटोप्स हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आइसोबार की। तो आइसोबार क्या होते हैं, सिंपल डेफिनेशन है, ज़्यादा समझाने वाली बात नहीं, आपको याद करना है। Atoms of the different elements which have the same atomic weight but different atomic number are called isobars. Number अलग होगा, वेट सेम होगा। जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल लिया सोडियम का 1122 और नियोन 1022, 1122 एंड 1022, कैल्शियम 20 और 40 है और आर्गन 18 और 14 है। आप देखते हो यहाँ पे इसका 22 और 22 ये बराबर है, 40 और 40 ये बराबर है। ओके, ठीक है, तो ये आपके पास क्या हो गए, ये आइसोबार हो गए। नेक्स्ट जो हम देखते हैं आइसोटोन। आइसोटोन में क्या होगा, isotone are the nuclei which contain the same number of neutrons, जिसमें न्यूट्रॉन सेम उनका आइसोटोन बोलते हैं। जैसे एग्जांपल एक क्लोरीन लें, क्लोरीन 17 और 37 और ये हो गया आर्गन 19 और 39। इनमें अगर आप कैलकुलेट करोगे, जैसे यहाँ पे इसके न्यूट्रॉन निकालेंगे क्लोरीन के तो आएगा 37 minus seventeen that is equal to twenty, और आर्गन के अगर मैं निकालूं तो 39 minus nineteen that is equal to twenty. तो न्यूट्रॉन दोनों में बराबर हैं, तो इनको हम क्या बोलते हैं, आइसोटोन बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्लास में हम प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूट्रॉन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज आप ये जो डेफिनेशन मैंने ज़्यादा डिटेल में आपको बताई नहीं, डेफिनेशन आपको याद कर लें। और डेफिनेशन के अलावा ये जो आपको कॉन्सेप्ट दिए हैं, जैसे आपके पास जो मेन कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्या है, एक nuclear size का कॉन्सेप्ट आता है, इसको आप अच्छे से देख पढ़ें, इस फॉर्मूले को अच्छे से याद करें। nuclear density वाले को याद रखें कि डेंसिटी का रेशियो हमेशा वन रेशियो वन होता है, और ये जो रिलेशन है amu का इसके बीच में, और इलेक्ट्रॉन वोल्ट की डेफिनेशन आपको बताई, इलेक्ट्रॉन वोल्ट क्या होता है, इनको आप अच्छे से रिवाइज कर लें और अच्छे से पढ़ के इनको याद कर लें।